हेलो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं हरीमिर्ची का मसाला फ्राय बहुत ही स्वादिश्ट दोस्तों एक पर इस तरीकर से बना लेंगे तो दू रोटिक जगा चारु खाएँगे बहुत ही स्वादिश्ट मज़दार लगते हैं दोस्तो तो हमने यह 500 ग्राम हरी मिर्च लिए हुई है और इसे धोग के पोच लिया हुआ है तो इसे हम कट करेंगे लंबे-लंबे टुकरों में तो चलिए इसे कट कर लेते हैं दोस्तों बहुत ही स्वाधिश्ट लगती है इस तरीके से बनाएंगे दोस्तों तो हर और बनाना चाहेंगे और वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा दोस्तों अगर वीडियो आपको थोड़ी से भी अच्छी लेगी तो फिलिजी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा कि कैसी लगी हरी मिर्च फ्राई रेसिपी और बहुत ही चटपट नहीं लगेगी इतनी स्वादेश लगती है तो इस तरीके से हम सारे मिर्ची को बिच से कट कर लेंगे इस तरीके से लंबे-लंबे स्लाइस में हमने सारे मिर्ची को इस तरीके से कट कर लिया हुए अब देख सकते हैं तो चलिए बना लेते हैं तो हमने दो बड़ चमच ते तो यह देखिए दोस्तों, तो हमें अच्छे से भूनना है इसे, तो देख सकते हैं, इसका कलर चेंज हो गया है हरी मिर्च को, तो इसमें मसाले डालेंगे, तो चलिए इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं, जैसे हम डालें हल्दी पाउडर, आधी छोटी चमच, और इसमें हम डालेंगे, धनिया पाउडर आधी छोटी चमच, और इसमें हम डालेंगे, एक चमच आमचूर पाउडर, नमक डालेंगे, सफेद नमक, और आधा चमच पिंक नमक, और धनिया पाउडर एक चमच भर कर डालेंगे, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इसे हम लो और हम डाल देते हैं चाट मसाला दी छोटी चमच इससे बहुत बढ़ी चटपट स्वाद आएगा और इसे हम अच्छे से भून लेते हैं तो ढ़कर हम भूनेंगे ताकि इसका मसाला जल्दी पक जाए और स्वाद बहुत बढ़ी आए तो यह देखिए दोस्तों और इसे हम चला लेते हैं और फिर से हम ढखके पका लेते हैं एक मिनट के लिए ताकि मिर्ची थोड़ा सॉफ्ट हो जाए तो देख सकते हैं आप मिर्ची हमारी बनकर त्यार हो चुकी है मिर्ची मसाला फ्राई तो चले इसे हम आपको दिखाते हैं सर्फ करके तो यह देखिए कित्ती सुंदर कुरकुरी मेडशी बनी है जो भी देखिए उसके मुह में पानी आ जाए बहुत ही मज़ेदार बनी है दोस्तो तो इसे तो एक पर जरू ट्राए करिए एक बार बनाएंगे तो एक हफ्ता तक आपको बनाने के जरूरत नहीं कि पह तो तिमाज़ता दोस्तो इन्जाय करिए